लगातार परेको मन्सुनी बर्षा का कारण कपिल बस्तु जिल्लाको बाणगंगा नदीमा आयेको बाडिले गरदा कपिल बस्तु को एसोधरा गाउपालीका ओडा नमर आठ खोरिया गाउँ नदी कटानको उच्च जोखिममा परेको छ नदी गाउँमा पस्न सकने डर का कारण यहांका स्थानिय पालै पालो नदी तटिय चेत्रमा राध भर जागराम बस्नुपर ने बाध्यता रोहेको छ नदी मा पानी को बहाब्र सतह बर्दै गड़ता नदी किनार को तटबंद तुटने होकी भन्ने डर ले खोरिया गाउँभासी निकई चिन्तित बने काशन बाणगंगा नदी तटिय चेत्र का स्थानिय को यो समस्य एस बर्षा को मात्राइ भने पक्कै भईना जिलामा धेरे सामसत तथा मंत्री बने तरह यहां का बासिंदा को यो समस्य जिऊंका तियू नहीं रहे। हर एक बर्षा एसरीने बाणगंगा नदी तटिय चेत्र खोरिया रह। आसपास का अन्य सर्ब साधरन हरू बाड़ी गाउमा पस्न सकने उच्च जोखिम मोल्दे आये काशन। नदी कहियां कि यह पूरा आधा समदू बंधा कड़ी गवा है आधा भर बाकी है अब आधा कड़ी गए पर हियां समदू की सब प्रसान है प्रसान है हमरे लोग सारा रात सोते तरह नहीं हैं। बर्सान को यो समस्या समधान का लागी इस्थानिय सरकार, प्रदेश सरकार रो केंद्र सरकार को ध्याना करशन का लागी आगरह गरे पनी टेश को सुनुवाई नव भाई को मा यहां का यूबा अगवा हरू पनी चिन्तित भाई काशन। इस्थानिय सरकार होсь या केंद्र को सरकार होed या तपायो प्रदेश को सरकार होग। कशेगो पनी ध्यान ग़े moc छय ना। तपायो प्रते सरकार होरू आय रहा गए तरह यो खोरिया गाव को समस्या तेहीं को तेहीं रह होग। ततकाल बाडिबाट तटबंद टुटन नदिन बास र माटो तथा बालुआ भर्नका लागी खाली बुरा इस्थानिय प्रसासन ले उपलब्द गराउने तयारी गरेको छा। केंद्रमा भारी बर्षा मापन भयको र थब बर्षा हुने पुर्भानुमान रोहेकाले बाणडगंगा नदि गुडरुंग लगायत ससाना नदिहरुमा खतरा तहसमको बाडियाउन सक्ने भयकाले सतरकता अपनाउन परने देख्ये को छा। कपिल बस्तुबाट गोपाल भंडारी को रिपोर्ट। कर दो पिदे देख्यों कि पस्ट।